Hello guys, welcome back my channel. आज हम लोग पढ़ेंगे Aerosol के बारे में, ठीक है। तो Aerosol की पूरी इसमें ब्रीफ डिस्कशन करेंगे कि Aerosol होता क्या है, कितने टाइप्स का होता है, कैसे बनते हैं, क्या advantage disadvantage है, और पूरी की पूरी इसकी पैकेजिंग के बारे में, कैसे कंस्ट्रक्ट होता है, पूरा हर चीज़ के बारे में इसको पढ़ेंगे, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Aerosol होता क्या है, तो लिखा हुआ है it is a dispersed system in which very fine solid particle और liquid droplet are disperse in the gas, ठीक है, which act as a continuous phase. These are also called pressurised dosage form. कहने का मतलब क्या हुआ कि जो एरोसॉल्स होता है इसमें दो फेज होते हैं। दो फेज का मतलब क्या हुआ कि एक फेज होता है जो गैस होती है, दूसरा फेज जो होता है आपका डिस्पर्सन सिस्टम, जिसमें कि आपका परफ्यूम जैसे बनता है तो उसमें एक, एक फेज रहता है गैस का, दूसरा उसमें परफ्यूम की जो भी स्मेल ऑर्डर रहती है। तो ऐसे ही सेम अगर कोई मेडिकेटेड एरोसॉल्स बनता है तो सेम इसी तरीके से एक फेज गैस होती है उसमें, ठीक है, प्रोपेलेंट गैस भरी रहती है उसमें, प्रोपेलेंट कौन सी भरी रहती है उसमें कैटेगरी होते हैं one one twelve, one one one, ठीक है, और वन वन फोर, इसमें चार टाइप की ये गैसेस होती हैं, और भी मोनोफ्लोरो, ठीक है। तो वो अलग-अलग कैटेगरीज की हिसाब से भरी जाती है, किस मेडिसिन के क्या भरी जानी है, कौन सा उसमें कंटिन्यूस फेज इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर अब सेम वही चीज़ है कि जो, अ, ड्रग्स होगी वो आपका सॉलिड पार्टिकल्स पे होगी या लिक्विड के पार्टिकल्स पे होगी, और दूसरा जो फेज़ है जिसके अंदर वो डिज़ॉल्व है, जिसमें गैसियस फॉर्म में, तो वहाँ पर क्या रहता है, प्रेशर रहता है। एक प्रेशर का मतलब क्या होता है कि वहाँ पर जब भी आप, अ, एरोसॉल्स को आप दाबते हैं, एक बार पुशअप करते हैं तो एक स्पेसिफिक अमाउंट में ड्रग उससे रिलीज आउट होती है, बाहर निकलती है, उससे ना ज़्यादा उससे ना कम, एक स्पेसिफिक अमाउंट निकलती है। अब Aerosol होता कितने टाइप का है जनरली? Aerosol जनरली टाइप के जो होते हैं इसमें तीन टाइप का होता है। पहला स्पेस एरोसॉल्स या स्प्रे, दूसरा होता है सरफेस कोट Aerosol स्प्रे, तीसरा होता है फोम Aerosol स्प्रे, ठीक है। अब स्पेस Aerosol स्प्रे के बारे में अगर देखें तो उसमें लिखा it contain finely divide particle having particle size 50 mu micron, example insecticide spray. Insecticide spray जैसे कि मॉस्किटो रिपेलेंट वगैरह आते हैं इसमें, जो उसको किल करने के लिए आते हैं, तो वो आते हैं स्प्रे एरोसॉल्स। दूसरा होता है सरफेस कोट एरोसॉल्स या spray, it contain disperse particle having particle size 200 mu microgram. इसके जो पार्टिकल के जो साइज होते हैं वो 200 म्यू माइक्रोग्राम के होते हैं, जैसे हेयर स्प्रे, पर्सनल डिओड्राइजर, ठीक है ना, पर्सनल डिओड्राइजर वही परफ्यूम वाले, बॉडी स्प्रे, तमाम सारी चीज़ें आती हैं, तो वो सारी चीज़ें क्या कहलाती हैं आपका Aerosol कोट स्प्रे। तीसरा होता है फोमिंग स्प्रे या foam spray. In this type the product come out in the foam, uh, form of the foam in the container, example shaving cream आते हैं, या आज के टाइम पे जो शादियों में फोम उड़ाते फिरते हैं बच्चे, ठीक है ना, या जितने भी शेविंग क्रीम आते हैं या दूसरे और भी कोई आते हैं, तो ये जनरली तीन टाइप के इसका क्लासीफाई कंटेनर्स होते हैं, एरोसॉल्स होते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद देखते हैं advantage और disadvantage के बारे में।
ठीक, क्या इनके फायदे होते हैं, क्यों एरोसॉल्स बनाया जाता है container? पहला है इसका लिखा है it directly applied on the affected area. जिस जगह में पार्टिकुलर आपको चाहिए ये पार्टिकुलर उस रीजन में आपको डायरेक्टली अप्लाई किया जाता है। ठीक, दूसरा है it minimise the discomfort cause by the manual applied. कई मरतबा क्या होता है कि डिस्कम्फर्ट का जो कंडीशन होती है मैनुअल कॉज करने की वजह से, उस मैनुअल कॉज से डिस्कम्फर्ट होने के जो चांसेस होते हैं उसको क्या करता है, कम करता है, कम से कम। तीसरा होता है ईजी ऑफ एप्लीकेशन, इसका यूज करना बहुत आसान होता है। चौथा होता है absence of air prevent oxidation of product, product को ऑक्सीडाइज होने से बचाता है एयर के कांटेक्ट में आने की वजह से, ठीक है ना। पांचवा है इसमें hydrolysis of medicament can be prevented, hydrolysis भी प्रिवेंट करता है ये, जैसे ऑक्सीडेशन वैसे हाइड्रोलाइसेशन को भी प्रिवेंट करता है। छठा है drug can be given by oral inhalation, इसमें जिसको ओरल इनहेल करानी है उसको भी हम आसानी से दिया जा सकता है Aerosol के जरिए से। सातवां है the drug the sterility of product can be maintain, जो प्रोडक्ट की स्टेरिलिटी है उसको भी आसानी से मेंटेन किया जा सकता है। आठवां है the manual contact with the medicament can be avoided, जो डायरेक्टली कांटेक्ट में मेडिसिन के आने के जो चांसेस होते हैं वो भी अवॉइड हो जाते हैं, पेशेंट को पता ही नहीं चलता, वो एयर के जरिए इतने पार्टिकल साइज उसका छोटा रहता है कि वो उसको पता ही नहीं, फील ही नहीं होगा और वो अवॉइड हो जाता है और आसानी से पहुँच जाता है, उसको फील भी नहीं होता, कोई डिस्कम्फर्ट भी नहीं होगा। अब disadvantage क्या होते हैं, बहुत कॉस्टली होता है पहली चीज़ तो, एक टैबलेट के कंपैरिजन में, एक सिरप के कंपैरिजन में अगर Aerosol की बॉटल खरीदेंगे तो कॉस्टली पड़ता है। दूसरा, some of the propellant are very costly, जो उसमें गैस भरी जाती है, हमने बताया था कि प्रोपेलेंट गैस भरते हैं उसमें, वो भी बहुत कॉस्टली होती है। तो हर किसी मेडिकेशन का, अ, Aerosol बनाना भी डिफिकल्ट होता है, बनाया भी नहीं जाता इसी वजह से। तीसरा होता है some propellant irritate and injured parts, कई सारी ऐसी गैसेस होती हैं उसमें, सम प्रोपेलेंट कैसे होते हैं जो इरिटेट, इरिटेशन कॉज कर सकते हैं, मतलब वहां पर इचिंग बर्निंग कुछ हो सकता है, साथ में कई मरतबा अगर ज़्यादा उनकी वो कंडीशन ऐसी हो सकती है कि वो जिस स्किन में जिस पार्टिकुलर रीजन में दिए गए तो वहाँ पर क्या इंजरी कर सकते हैं, ठीक है ना, बर्न करा सकते हैं, दूसरी चीज़ कॉज कर सकते हैं, तो ऐसे इसलिए भी नहीं ज़्यादा Aerosol बनाए जाते हैं। चौथा है सम प्रोपेलेंट प्रोड्यूस टॉक्सिक, कुछ ऐसे होते हैं टॉक्सिक नेचर के होते हैं, ठीक है ना। पांचवा होता है these should be kept away from the children, ये बच्चों से दूर रखने चाहिए, ठीक है। छठा होता है many difficult are face in aerosol formulation, aerosol formulation को बनाने के लिए कितनी सारी डिफिकल्ट को सामना करना पड़ता है, ये तो जानते ही हैं कि उसको फिलअप करने के लिए कितनी डिफिकल्टीज होती हैं। पहला तो उतना प्रेशर मेंटेन करना, दूसरा तो उसको फिर कोल्ड पैकिंग करना, तो वो भी उतना बड़ा मुश्किल काम है, माइनस चालीस डिग्री टेम्परेचर मेंटेन करना, फ्रीज भी नहीं मेंटेन कर पाएगी जल्दी से, तो बहुत हाई फ्रीज फ्रीजर चाहिए उसमें जो उस माइनस फोर्टी तक पहुंचा सके उस टेम्परेचर को, ठीक है। फिर चलते हैं इसमें write note formulation on aerosol, what are the type of aerosol system, कितने टाइप के Aerosol सिस्टम होते हैं, साथ में हमें Aerosol के फॉर्मुलेशन के बारे में एक नोट समझना है क्या होता है।
किस टाइप से बनता है। अभी हमने बताया था कि एरोसॉल्स में ज़्यादा कुछ होता नहीं ना, प्रोपेलेंट गैस जो होती है, दूसरा आपका मेडिसिन होगी, जो भी चीज़ होगी डायरेक्टली वाला, वो सॉलिड पार्टिकल में भी हो सकता है, लिक्विड में, और प्रोपेलेंट जो होगी वो गैसियस फॉर्म में होगी। अदर एडिटिव कुछ उसमें डल सकते हैं, जैसे फ्लेवरिंग है, ठीक है, या उसमें एंटीऑक्सीडेंट है, या सरफेस एक्टिव एजेंट है, कुछ ऐसे एजेंट भी डाले जा सकते हैं बस। तो तीन चीज़ें ही रहती है उसमें फार्मूलेशन में Aerosol के, इतना ज़्यादा कुछ होता नहीं ना, ठीक है ना। अब हमने बताया था कि प्रोपेलेंट जो होती है किस टाइप की होती है। It is a use to develop pressure inside the container. इसका काम क्या रहता है प्रोपेलेंट का? container के अंदर प्रेशर को जनरेट करके रखना, कि जब भी उसको, उसका जो बटन होगा, एक्टिवेटर जिसको कहा जाता है, उसको पुश किया जाएगा तो एक स्पेसिफिक अमाउंट निकलेगी उस दौरान, ठीक है। For the purpose of compress gas like C O two, N two, liquefied gases like ethane, methane can be use as a propellant. बहुत सारी ये गैसेस भी हैं जिनको हम लोग एज ए प्रोपेलेंट के तौर पे यूज किया जाता है। For the pharmaceutical aerosol propellant use are, जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में अगर प्रोपेलेंट की बात करी जाए तो इसमें ये चार टाइप के प्रोपेलेंट हैं जो यूज में लाए जाते हैं, बाकी के नहीं लाए जाते। और क्यों नहीं लाए जाते वो भी बता चुके हैं, कॉस्टली है, टॉक्सिक है, या नेचर उनका चेंज कर सकता है, इंजरी कर सकता है, ये सब ऑलरेडी बता चुके हैं, ठीक है। तो ये चार है, trichlorofluoromethane, dichlorofluoroethane, dichlorotetrafluoroethane, difluoroethane, ये चार होते हैं जो फार्मास्यूटिकल एरोसॉल्स में बनाने के लिए यूज पे लाए जाते हैं propellant gases. Medicament it may be solid और लिक्विड, जो आपकी मेडिसिन है वो सॉलिड या लिक्विड के फॉर्म में हो सकती है, मे बी सॉल्युबल और इनसॉल्युबल इन प्रोपेलेंट, वो आपके प्रोपेलेंट के साथ घुल भी सकती है और नहीं भी घुल सकती, सॉल्युबल इन और इनसॉल्युबल भी हो सकती है। अदर एडिटिव्स में वही हमने जो बताया, फ्लेवरिंग एजेंट, एंटीऑक्सीडेंट और कुछ सरफेस एक्टिव एजेंट भी हो सकते हैं। अब Aerosol के जो सिस्टम है कितने टाइप के सिस्टम होते हैं जनरली, इसके जो सिस्टम होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। पहला होता है टू फेज सिस्टम, दूसरा होता है थ्री फेज Aerosol सिस्टम। अब टू फेज सिस्टम का मतलब वही, in this system medicament solid और लिक्विड इनसॉल्युबल इन प्रोपेलेंट और solid in insoluble in propellant and dispersed in the propellant. Thus aerosol system has two phase, one is liquid, other is gaseous, hence called two phase aerosol system. कहने के मतलब क्या हुआ कि ये बेसिक Aerosol सिस्टम जो हमने बताया अभी, अभी तक पूरा डिस्कशन चल रहा है कि एक जो मेडिकामेंट है वो सॉलिड में होगी या लिक्विड होगी आपकी मेडिसिन, दूसरा फॉर्म उसमें क्या होगा आपका प्रोपेलेंट गैस होगी, जो भी गैस के साथ वो डिसॉल्व करी गई होगी। तो ये दो फेज होगा ना उसमें, एक हो गया गैस का, दूसरा हो गया लिक्विड या सॉलिड का, ठीक है, लिक्विड या सॉलिड जो भी आपकी मेडिसिन है जिस हिसाब से, तो उसमें कितने फेज बन जाएंगे, दो फेज। तो दो फेज का मतलब क्या हो गया टू फेज सिस्टम में, जब भी आपका एक कोई भी Aerosol जिसमें कि आपकी एक प्रोपेलेंट गैस हो और दूसरी सिर्फ और सिर्फ आपकी मेडिसिन हो, ऐसे सिस्टम को टू फेज सिस्टम कहा जाता है, ठीक है।
अब आता है थ्री फेज Aerosol सिस्टम क्या होता है। In this system the medicament is insoluble in propellant and it is dissolved in the liquid which is immiscible with the propellant. कहने का मतलब क्या हुआ, ऐसे थ्री फेज के Aerosol सिस्टम में जो मेडिसिन होती है, जो सॉलिड या लिक्विड है आपकी, वो कैसी होगी, इनसॉल्युबल होगी। देखो पहले वाले में क्या था, सॉल्युबल भी हो सकती है और इनसॉल्युबल भी हो सकती है, दोनों था। इसमें क्या होगा, सिर्फ इनसॉल्युबल होगी, सॉल्युबल नहीं होगी, ठीक है। इस बात को दिमाग में रखना। And it is a dissolve in the liquid, और किसमें होगी, डिसॉल्व होगी लिक्विड में, which is immiscible with the propellant. क्या मतलब हुआ, आपका जो मेडिसिन है वो पहली चीज इनसॉल्युबल नहीं होगी, किसके साथ, प्रोपेलेंट के साथ। दूसरी चीज क्या है इसमें, वो डिसॉल्व होगी लिक्विड में जो कि प्रोपेलेंट के साथ में, ठीक है। आपका मेडिसिन क्या है, एक सॉलिड फॉर्म में है, फिर उसमें क्या किया, एक लिक्विड लिया जिसके साथ वो मेडिसिन आपकी घोल दी गई, ठीक है। अब वो एल्कोहल ले लिया, बेंजीन ले लिया, ईथर ले लिया, क्लोरोफॉर्म ले लिया, कोई ऐसी चीज ले ली। और सपोज करा क्या भरा उसमें, हम पैरासीटामोल का बना रहे हैं, तो पैरासीटामोल की टैबलेट ली है या टैब एक ड्रग्स फॉर्म में ले लिया, सॉलिड फॉर्म में, वो जिसके साथ सॉल्युबल है, ठीक है, जिस कंपाउंड के साथ सॉल्युबल उसके साथ ले लिया वो। तो कितने फेज हो गए यहाँ पर, एक वो और एक ये दो, और तीसरा आपका प्रोपेलेंट, हो गए तीन फेज। तो ऐसी कंडीशन को क्या कहा जाता है, थ्री फेज Aerosol सिस्टम कहा जाता है। देखो वही प्रोपेलेंट हो गया, इमिसिबल लिक्विड हो गया और गैसियस फेज हो गया। This thus it is a known as three phase aerosol system. तो समझ में आ गई होगी बात कि Aerosol सिस्टम कितने टाइप के होते हैं, जनरली दो टाइप के होते हैं। एरोसॉल्स कितने टाइप के होते हैं वो भी बता दिया मैंने, कितने टाइप के उसके कंटेनर्स बने होते हैं, वही वाला, ठीक है, फोम वाला, विदाउट फोम वाला, वही जिसमें एक पार्टिकल पचास होता है, एक का दो सौ होता है, एक का फोम निकलता है। तो तीन टाइप के उसके वहाँ क्लासिफिकेशन किया था हम लोगों ने उसके पार्टिकल के साइज के बेसिस पे। और यहाँ पर हम लोगों ने उनके Aerosol सिस्टम के बारे में किया कि Aerosol सिस्टम कैसे बनता है, फार्मूलेशन के बारे में डिस्कशन किया, क्या-क्या चीज़ें उसमें पड़ती हैं, तो ज़्यादा कुछ नहीं ना, ठीक है। अब आते हैं उसका कंस्ट्रक्शन ऑफ Aerosol का कंटेनर, ठीक है। दिख रहा होगा स्ट्रक्चर में कि Aerosol का कंटेनर ऐसा ही तो होता है, एक बॉटल होती है, ठीक है, उसके अंदर एक आपकी वो डिप ट्यूब पड़ी रहती है जो लिक्विड के हाथ में अंदर डिप रहती है, उसको डिप ट्यूब होती है, वो रबड़ की भी होती है, ठीक है। स्पेसिफिक मेटल से, मेटल का ऊपर तुम्हारा एक्टिवेटर होता है, एक वाल्व लगा होगा उसके बॉटल के ऊपर, फिर एक वेपर फेज होगा, मतलब पूरे उसमें मेडिसिन नहीं भरी रहती। कभी भी देखा होगा एरोसॉल्स में कि पूरा नहीं भरा रहता है। क्यों नहीं भरा रहता है? क्योंकि आधा उसको खाली रखते हैं क्योंकि प्रेशर जनरेट करने के लिए, गैस बनाने के लिए, गैस का प्रेशर जनरेट करने के लिए, ठीक है। एक लिक्विड फेज है, एक आपकी कंटेनर में कंटेनर है बाहर, उसके बाद प्रोपेलेंट उसके अंदर, साथ में इंग्रेडिएंट भी पड़े हैं, साथ में लिक्विड फेज है, फिर उसी में मेडिसिन आपकी डिजॉल्व है, एक वाल्व है, और ऊपर क्या है एक्टिवेटर, जिसको हम लोग पुश करते हैं, तो उसके बस नीचे से जहाँ से वो, वो रहता है उसका ठीक है, एक होल होता है बारीक सा, उस होल के जरिए से मेडिसिन बाहर आती है। तो इसमें स्ट्रक्चर में समझ में आ रहा होगा। अब देखते हैं कि container के इसके जो पार्ट है कितने टाइप से डिवाइड होते हैं। container के जो पार्ट है इसके चार टाइप से डिवाइड होते हैं, ठीक है। पहला खुद container, दूसरा वाल्व, तीसरा एक्टिवेटर, चौथा डिप ट्यूब, ठीक है ना। चार भाग में container को, Aerosol के container को चार भाग में बांटा गया है। container अब ये प्लास्टिक का भी हो सकता है, एल्युमिनियम का भी हो सकता है, मेटल्स का भी हो सकता है, लेकिन प्लास्टिक का बहुत मिनिमम होते हैं container कि Aerosol के उसमें या कोई ऐसी चीज़ बनाई जाए जिसमें प्रेशर क्रिएट करना हो तो प्लास्टिक बहुत रेयर यूज़ होती है, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि उसका डैमेज होने का खतरा रहता है container का, ठीक है ना, उतना प्रेशर झेल नहीं पाता वो, इसलिए तो प्लास्टिक का बहुत कम होता है। तो it is a constructed from the metal, glass और प्लास्टिक लास्ट में दी है। The metal use are aluminium, stainless steel etcetera. The container shall be such that it can be withstand high pressure. हमने जो बात बताई कि उतना प्रेशर ना झेल पाने की वजह से कई मरतबा प्लास्टिक के container नहीं रखे जाते, हल्के फुल्के प्रेशर्स के लिए वाले प्लास्टिक container use कर सकते हैं। तो मोस्टली जो container होते हैं एल्युमिनियम के या मेटल्स के किसी स्पेसिफिक होते हैं। फिर आता है इसमें वाल्व, जो इसका मेन हिस्सा है वाल्व। वाल्व का काम क्या होता है? The valve should be easily open and close. Valve को ऐसा होना चाहिए कैसे इजीली खुल जाए और बंद हो जाए, ठीक है। It should spray the content in disperse form. ये क्या करे, जो आपका मटेरियल है, कंटेंट है, उसको एक डिस्पर्स फॉर्म में स्प्रे कर दे। The three type of valve are use in nowadays. आज के समय में तीन टाइप के वाल्व यूज होते हैं। पहला कंटिन्यूअस स्प्रे वाल्व, दूसरा मीटिंग वाल्व, तीसरा फोम वाल्व, ठीक है। तो ये जो वाल्व हैं ये कितने टाइप के हो गए? तीन टाइप के। कंटिन्यूअस में the valve expels medicament continuous as a long actuator is press. जब लंबे समय तक हम लोग बटन को उसके दाब के रखते हैं तो क्या होता है, कंटिन्यूअसली वाल्व खुला रहता है, जिसकी वजह से कंटिन्यूली कंटिन्यूसली स्प्रे होते रहती है मेडिसिन। दूसरा है मीटरिंग वाल्व। मीटरिंग का मतलब एक बार दाबने में एक स्पेसिफिक अमाउंट ही निकलती है उससे। ऐसा नहीं होता कि हम उसको दाबे रहेंगे तो निकलता रहेगा, ऐसा नहीं होता। हम एक बार जैसे पुश करेंगे तो सिर्फ एक स्पेसिफिक अमाउंट ही निकलेगा उससे, एक एम एल, दो एम एल जितना उसमें निकल रहा होगा, एक स्पेसिफिक, ठीक है। मीटर डोज उसी को कहा जाता है, meter dose when actuator is pressed. और मेडिसिन के सेक्टर में यही वाला मोस्टली यूज में लाया जाता है आज के टाइम में, क्योंकि हमें स्पेसिफिक अमाउंट देना, ज़्यादा अमाउंट चला जाएगा ड्रग्स का तो क्या होगा, पेशेंट के लिए दिक्कत हो जाएगी ना, तो इसलिए ज़्यादा नहीं, इसीलिए डॉक्टर्स बोलते हैं कि दो बार या तीन बार पुश करना है इसको, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं लेना दिन में, ठीक, दिन में तीन तीन बार और तीन बार पुश करना है। तीसरा होता है foam valve. This valve expel the content in the form of foam when the actuator is press. जैसे ही उसको दाबा जाता है तो फोम निकलने रहता है, और उसको दाबे रहते हैं वो लोग, ऐसा नहीं होता बार बार पुश करें, दाब दिया एक बार तो उससे फोम निकलता रहता है।
फिर इसका तीसरा पार्ट होता है एक्टिवेटर। एक्टिवेटर का है, वाल्व के ऊपर जो एक फिटेड ढक्कन रहता है जिसको हम लोग प्रेस करते हैं इजीली, जिसके जरिए से वाल्व क्या होता है ओपन करता है और वो मेडिसिन या जो भी आपका कंपाउंड भरा हुआ है container के अंदर वो बाहर आने लगता है, तो उसको कहा जाता है एक्टिवेटर, ठीक है। डिप ट्यूब, अब डिप ट्यूब क्या होती है, जो पूरी कनेक्ट रहती है वाल्व से, आपकी कनेक्ट रहती है एक्टिवेटर के पास तक, ठीक है, उसी को कहा जाता है डिप ट्यूब, ठीक है। container के नीचे बॉटम से लेके एक ट्यूब पड़ी है देखो इसमें, इसी को कहा जाता है डिप ट्यूब, ठीक है। It is a made up of polyethylene या polypropylene. It is a use for two purpose, इसका दो पर्पस होता है। It convey the liquid from the bottom to the container in the valve at the top, नीचे से ऊपर तक ये मटेरियल को पहुंचाने का काम करती है। दूसरा, it prevent the propellant to come out without dispensing content of the package. ये रोक के रखती है किसको, प्रोपेलेंट को। क्यों रोक के रखती है कि पता चला डिस्पेंस नहीं करना, डिस्पेंस का मतलब होता है बना के निकालना नहीं है मुझे इसको, तब भी ये क्या हो सकी हो रही है कि ढक्कन तक पहुंच गई, ये वाल्व तक पहुंच के निकलने लगी, तो ऐसा कंडीशन से बचाने के लिए भी इसमें डिप ट्यूब डाली जाती है, ठीक है। तो what are the pharmaceutical application of aerosols, आज के समय में एरोसॉल्स के क्या एप्लीकेशन है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में या फार्मास्यूटिकल एप्लीकेशन के तौर पे पैकेजिंग में। They are use for spray bandage for the application of drug for topical use. बहुत सारे ऐसे स्प्रे आने लगे, जैसे मूव आने लगा, ओमनी जेल के स्प्रे आते जहाँ चोट लगी फौरन स्प्रे कर दिया गया स्पेसिफिक एक जगह पे, ठीक है ना, तो पार्टिकुलर रीजन्स में आपका उसमें स्प्रे कर सकते हैं टॉपिकली। दूसरा है they are use for the administration of drug into various body cavities. आज के समय में बहुत सारे ऐसे स्प्रे आते हैं जो बॉडी कैविटीज में डायरेक्टली हम लोग ड्रग्स को दे सकते हैं। They are use for they are use for administration of drugs such as local anaesthetic, local antiseptic and local analgesic. अलग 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 anaesthetic, local anaesthetic, local analgesic की भी यूज है। They are use to spray cosmetic preparation such as perfume, बहुत सारे परफ्यूम्स भी आते हैं कॉस्मेटिक की इंडस्ट्री में। They are use to spray disinfectant, deodoriser, sanitiser. आज के समय में सब ये आ रहे हैं, सैनिटाइजर भी आ रहा है, स्प्रे सब इसी के बॉटल आते हैं प्लास्टिक के, तो ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। बाकी इसमें लिखा है write note on the flexible packages, बहुत सारे अलग टाइप के फ्लेक्सिबल पैकेजेस भी आते हैं, सेमी सॉलिड लिक्विड के लिए अलग आते हैं, सेमी सॉलिड के लिए अलग आते हैं, ट्यूब्स आते हैं, ठीक है। The concept of unit dosage form, flexible packages more popular, the material use as flexible packages, paper, plastic, film, aluminium foil. अब टैबलेट पैक करना होती है, बहुत सारी वैसी आती है स्ट्रिप में पैक होती है ना, तो ये सब फ्लेक्सिबल पैकेजिंग है, ठीक है। और paper is widely use for drug cosmetic packages due to light weight, enough strength, economic and convenience. इसकी वजह से पेपर को भी यूज में लाया जाता है। Coated the laminated paper are more advantageous, coating किया जाएगा, बहुत सारी लेमिनेटिंग कर दी, हीट सील एल्युमिनियम फॉइल उससे कर दिया जाएगा, flexible package, strip package and cellphone. तो ये सारी चीज़ें हैं, आज के लिए इतना ही रखते हैं फिर। थैंक यू सो मच, ध्यान रखिए अपना, बाय बाय।